Hello everyone, welcome back to Parcham. आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही खास टॉपिक, क्योंकि आने वाले समय में आप लोग UPSC एग्ज़ाम देंगे, पीएससी एग्ज़ाम देंगे, फिर कहीं जाके ब्यूरोक्रेट्स बनेंगे और फिर कुछ पॉलिसीज़ बनाएंगे। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारी पॉलिसीज़ में क्या फ्लॉज हैं, हमारी पॉलिसीज़ में क्या कमियां हैं, क्योंकि वो आप ही लोग हैं जो ये ब्यूरोक्रेट्स बनने वाले हैं और नई पॉलिसीज़ बनाने वाले हैं। तो इस पूरे टॉपिक को समझना बहुत ज़रूरी है कि ये Pandora पेपर क्या है जो इतना बड़ा डिस्प्यूट का कारण बन चुका है। सभी लगभग बहुत सारी कंट्रीज़ में जो अभी हलचल मची हुई है इन Pandora पेपर्स के लिए। तो क्या है ये Pandora Paper leak, वो पूरे टॉपिक को हम बहुत आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से, एकदम उम्दा तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। सेशन को शुरुआत करने से पहले पूरे Parcham के परिवार की तरफ से आप सभी लोगों को हैप्पी नवरात्रि। तो बिल्कुल आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। रही बात PDF की, तो Parcham के टेलीग्राम चैनल के जरिए, website के जरिए आपको क्लास का PDF मिल जाएगा। सो देखिए, ये Pandora पेपर क्या है, क्या ये पहली बार ऐसी कोई घटना हो रही है? अगर आप 2016 की घटना को याद करते हैं तो 2016 में Panama Paper leak हुए थे। इसके अलावा एक paradise पेपर भी लीक हुए थे। तो ये Panama paper, paradise paper, Pandora paper, all are same है ना, ऑल आर सेम। ये वो पेपर्स या वो लीक इन्फॉर्मेशन है जो बड़े-बड़े रिच पर्सन, बिजनेसमैन, पॉलिटिशियन अपने पैसे को बचाने के लिए, टैक्स को बचाने के लिए ऑफशोर कंपनीज बनाते हैं, सेल्फ कंपनीज बनाते हैं, एनआरआई बन जाते हैं, दूसरे देशों में जाके अपनी कंपनी ट्रस्ट खोलते हैं। ऐसे लोग अपना पैसा बचाने की कोशिश करते हैं, जिनको आप इन शॉर्ट ब्लैक मनी के नाम से भी जानते हैं। साथ ही साथ मनी लॉन्ड्रिंग जो होती है उसके लिए भी इन पेपर्स के नाम हमेशा चर्चा में रहते हैं। तो 2016 का मुद्दा था वो पनामा पेपर का था, वो भी यही मुद्दा था। यहाँ पर भी बड़े-बड़े लोगों ने अपने पैसे को, अपने टैक्स को बचाने के लिए ऑफशोर कंपनियां बनाई थी। अभी हम देखेंगे कि सेल्फ कंपनी और ऑफशोर कंपनीज क्या होती हैं, ट्रस्ट क्या होते हैं, ठीक है ना। अगर आपको एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन का नाम याद हो जो कि Pakistan से बिलोंग करते थे, नवाज शरीफ, उनका नाम 2016 के पनामा पेपर में था। उसके बाद क्या हुआ, इन्वेस्टिगेशन के बाद जैसे ही वो Pakistan की ज़मीन पे कदम रखते और उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, मतलब पूरी सरकार वहां पे गिर जाती है पनामा पेपर में नवाज शरीफ का नाम आने के बाद। तो इस Pandora पेपर में अभी जो रिसेंट प्राइम मिनिस्टर है Pakistan के, जिनका नाम है इमरान खान, उनका नाम भी आया है। तो क्या इसके बाद अभी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट गिर जाएगी? तो बहुत बड़ा मुद्दा है, देखते हैं क्या होता है आफ्टर इन्वेस्टिगेशन। और अभी ये Pandora Paper leak क्या है, ज़रा इसको हम समझते हैं। तो बेसिकली एक group of journalist, group of newspaper agency जो है वो साथ में काम करती हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे पॉलिटिशियन का नाम उन्होंने लीक किया है, जिसमें यहाँ पर टोनी ब्लेयर भी हैं जो कि फार्मर ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं, व्लादिमीर पुतिन हैं। इस तरीके से कई सारे पॉलिटिशियन को नाम रिव्यू किया है, रिवील किया है।
सबसे अधिक पॉलिटिशियन अगर हम देखें तो इस Pandora पेपर में यूक्रेन के आए हैं और फिर रशिया के हैं। इस तरीके से अलग-अलग कंट्री के पॉलिटिशियन के नाम इस Pandora पेपर में देखने को मिले हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग नाम जो है वो है पीएम पाकिस्तान के इमरान खान, जो कि फार्मर क्रिकेटर भी रह चुके हैं और इनका नाम भी Pandora पेपर में आया है। किस तरीके से इन्होंने पाकिस्तान के पैसों को दूसरे देशों में जाकर निवेश कर दिया है। सो, मैं बात कर रही हूँ ICIJ के बारे में, international consortium of investigation journalist. तो बहुत सारी जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं, बहुत सारे जो जर्नलिस्ट होते हैं, उनका ग्रुप ऑफ जर्नलिस्ट का जो ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन है वो आई सी आई जे कहलाता है। इन लोगों ने मिलकर इन्वेस्टिगेशन किया और Pandora पेपर्स को लीक किया। Pandora पेपर बेसिकली वो इन्फॉर्मेशन या खुफिया इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे कि मेरे मोबाइल फ़ोन को हैक कर लिया, मेरे ईमेल्स, लगभग 10 लाख ईमेल्स हैं, 30 लाख से ज़्यादा इमेजेस हैं, बहुत सारी 1.2 करोड़ जो है वो लीक फाइल्स है। तो मोबाइल फ़ोन के ज़रिए दूसरी कंट्री के दूसरी कंट्री की न्यूज़ एजेंसीज के जरिए, जर्नलिस्ट के जरिए, दूसरी कंपनी के असेट्स के जरिए इन्फॉर्मेशन को हमने क्या किया है, Pandora पेपर ने रिवील किया है, है ना। और इनमें बहुत सारे रिच और पावरफुल लोगों का नाम सामने आया है जिन्होंने अपने पैसे को बचाने के लिए सरकार के इनकम टैक्स ना देना पड़े, कॉर्पोरेट टैक्स ना देना पड़े, अपने टैक्स को बचाने के लिए दूसरी कंपनी या दूसरे देशों में ऑफशोर कंपनीज में जो है वो निवेश किया है, ट्रस्ट बनाया है। फॉर एग्जांपल, अगर मुझे टैक्स बचाना है तो मैं क्या करूंगी, एक घर परचेज कर लूंगी और ईएमआई पे कर दूंगी, है ना। जब तक आप ईएमआई देते रहोगे आप इनकम टैक्स से आपको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलेगा। या आप एक कोई एनजीओ खोल लो, एक ऐसे चैरिटेबल ट्रस्ट खोल लो, तो भी सरकार के आप जो इनकम टैक्स के दायरे से थोड़ा सा आपको रिलैक्सेशन मिलता है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो है वो की जाती हैं अपने टैक्स को बचाने के लिए। तो आप बोलेंगे मैडम ये इनकम टैक्स देना ही क्यों है? क्योंकि जैसे मैं यहाँ पे Parcham की टीम के साथ पढ़ा रही हूँ या फिर मैं कोई भी काम करती हूँ तो आ, मैं जो भी अर्न करती हूँ, मान लेते हैं मैंने 1 लाख रुपए का अर्न किया है, तो गवर्नमेंट मुझसे बोलेगी कि ये जो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर मैंने दिया, आप इंटरनेट यूज़ कर पा रहे हो, क्यों? क्योंकि मैंने आपको इंफ्रास्ट्रक्चर दिया, आप पढ़ा पा रहे हो क्योंकि मैंने आपको वो एनवायरनमेंट दिया, कॉलेजेस दिए, आपको एजुकेशन दी, तो आपने पैसा कमाया है, अब आपकी भी फ़र्ज़ बनती है आपके देश के लिए, आप हमको क्या करोगे, टैक्स दोगे। तो बिल्कुल हम क्या करेंगे, गवर्नमेंट को टैक्स देंगे, जिससे गवर्नमेंट वेलफेयर के काम करती है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम करती है। आप कहेंगे नहीं नहीं मैडम, जियो का रिचार्ज हम कराते हैं और हमने 399 का रिचार्ज करा लिया है, अब हम टैक्स क्यों दें? तो आपने सर्विस के लिए टैक्स दिया है, है ना। अब आपको अब जो सैटेलाइट से जो टावर लगते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है पूरा, उसका टैक्स भी तो आप गवर्नमेंट को दोगे। तो किसी ना किसी तरह डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में आप गवर्नमेंट को टैक्स देते हो। आप स्टूडेंट हो, इसका ये मतलब नहीं है कि आप टैक्स नहीं देते, आप जीएसटी देते हो, देते हो ना। आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो उसमें लिखा रहता है जीएसटी है, आप किसी रेस्टोरेंट से खाना ऑर्डर करते हो तो जीएसटी लगता है, मतलब आप इनडायरेक्ट टैक्स देते हो। जो लोग इनकम करते होंगे इनकम टैक्स के दायरे में आते होंगे, वो लोग डायरेक्ट टैक्स भी देते हैं। तो हर एक व्यक्ति, भारत में उपस्थित हर एक व्यक्ति डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है वो टैक्स तो देता ही देता है, है ना, जिससे गवर्नमेंट अपना काम आसानी से रन कर सके। तो कुछ बुद्धिजीवी ऐसे होते हैं जो अपने पैसे को बचाने के लिए जो है वो आ, बाहर जाके उनको ट्रस्ट बना के, कंपनी बना के उन पैसों को निवेश करते हैं, जिससे भारत का ये जो इनकम टैक्स या कॉर्पोरेट टैक्स लगता है उसके दायरे से बाहर आया जा सके। अब आप सोचेंगे इनको इतना ज्ञान कौन देता है, तो हर एक कंपनी में एक सीएफओ होता है, होता है ना, सीए होते हैं कंपनीज में, तो वो लोग ये ज्ञान देते हैं कि एक काम करो, हमारा भारत का जो कानून है वो कहता है कि आप ट्रस्ट बना सकते हो, है ना, आप बाहर जाके भी ट्रस्ट बना सकते हो और आप ट्रस्ट जब बन जाएगा तो आपको टैक्स से क्या मिलेगा, रिलैक्सेशन मिलेगा। तो जो सीए वगैरह होते हैं वो ज्ञान देते हैं थोड़ा सा और उस हिसाब से ये लोग काम करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से फॉरेन में आपको बहुत सारी कंपनीज देखने मिलेगी जिनके जो ओनर्स हैं वो हमारे भारतीय हैं। तो इस Pandora पेपर में 380 जो है इंडियंस का नाम आया है, जिनमें से 60 व्यक्ति तो बहुत ही प्रचलित है, बहुत ही जाने माने व्यक्ति हैं। और इस पूरे इन्वेस्टिगेशन को लीड किया गया था बीबीसी न्यूज़ के द्वारा और द गार्जियंस के द्वारा, और बहुत ही उम्दा रोल प्ले किया गया था भारत के जर्नलिस्ट के द्वारा, इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा। तो इंडियन एक्सप्रेस भी इसमें शामिल था, जिसके अंतर्गत 11.9 मिलियन फाइल को लीक किया गया, जिसमें 600 प्लस जर्नलिस्ट शामिल हुए थे और 117 कंट्रीज यहाँ पे कवर की गई, जिसमें से 380 व्यक्ति जो है वो भारतीय हैं, ठीक है ना। यहाँ पे भारतीयों का भी नाम है। तो ये जो देखो आप, ऑफशोर लीक हुआ था 2013 में, पनामा लीक हुआ था 2016 में, paradise लीक हुआ था 2017 में, और ये Pandora है 2021 में, जिसमें लगभग 2.94 टीबी टेराबाइट डेटा जो है वो लीक किया गया है और 11.9 मिलियन फाइल को लीक किया गया है, ठीक है। इतना बड़ा डेटा लीक किया गया है जिसमें इंडियन एक्सप्रेस ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। तो देखिए यहाँ पे पूर्वी मोदी और नीरव मोदी का सा, नाम सामने आता है, अनिल अंबानी जी जो मुकेश अंबानी जी के भाई लगते हैं, और कुछ समय पहले इन्होंने ब्रिटेन की अदालत में कहा था कि हम तो दिवालिया हो चुके हैं, और सामने आता है कि 18 कंपनियों के मालिक हैं ये, ठीक है ना, अनिल अंबानी जी। इसके अलावा यहाँ पे जैकी श्रॉफ का नाम आया है, और जो सबसे विवादित नाम कोई निकल के सामने आता है तो वो आता है हमारे क्रिकेटर भारत रत्न से सम्मानित Sachin tendulkar. इनका नाम भी जो है वो यहाँ पर Pandora पेपर में आता है, Sachin tendulkar, क्योंकि इनकी कंपनी का नाम जो है वो सास इंटरनेशनल कंपनी, और इन्होंने टैक्स हेवन आइलैंड्स या टैक्स हेवन एरियाज जो होते हैं ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में अपनी कंपनी को सेटअप किया था। तो आप सोच रहे होंगे कि ये टैक्स हेवन क्या कहलाता है, क्योंकि भारत में देखो हर कंट्री के अपने कानून होते हैं, अपने लॉ होते हैं, अपने नियम होते हैं। भारत में अगर आप कोई कंपनी सेटअप करते हो तो उसके आपको उसके कानून के अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा। लेकिन अगर आप अपनी कोई कंपनी को कहीं बाहर किसी दूसरी कंट्री में सेटअप करते हो तब तो उसमें भारत के नियम कानून लागू नहीं होते। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक ट्रस्ट मैं भारत के अंदर बनाती हूँ तो भारत सरकार की नज़र तो मेरे पे हमेशा रहेगी, वो कभी भी झांक कर देख सकते हैं कि अच्छा मैडम की कंपनी के ट्रस्टी कौन है, है ना, शेल्टर्स कौन है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। लेकिन वही ट्रस्ट अगर मैं फॉरेन में बनाऊँ, किसी दूसरी कंट्री में बनाऊँ, तो गवर्नमेंट की निगाहें वहाँ तक पहुँचेंगी नहीं। और मान लेते हैं यहाँ पर आ, किसी दूसरा आ, मान लेते हैं कोई भी दूसरा स्टूडेंट मैं लेती हूँ जिससे मेरी अच्छा पहचान है और मैं उसको बोलती हूँ ये मेरा ट्रस्ट है और उसके तुम ट्रस्टी बन जाओ, तो ट्रस्टी के नाम पर ही पूरा ट्रस्ट चलता है। तो अगर लीगली
1 14हम ओनर की बात करें तो वो व्यक्ति, वो ट्रस्टी जिसको मैंने ट्रस्टी बनाया है, तो वो वहाँ पर जो है वो ओनर हो जाएगा। मान लेते हैं मैं बोल देती हूँ कि मैं दिवाली और बहुत सारा BANK से लोन लेके रखा है, या ऋचा मैम से मैंने बहुत सारा पैसा लेके रखा है, ऋचा मैम मुझसे बोल रही है कि पैसा लौटा दो पूजा, मैं बोलूँगी मैडम मैं तो दिवालिया हूँ, जबकि मेरा ट्रस्ट चल रहा है, वहाँ से सब पैसा वैसा सारा कार्यक्रम चल रहा है, लेकिन ट्रस्टी मैंने किसी और को बना चुका है, तो गवर्नमेंट या ऋचा मैम या कोई भी लीगली उस ट्रस्ट को या उस असेट्स को कब्जा नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी ट्रस्टी मैं हूँ नहीं। तो इस तरीके से भी लोग यहाँ पर काम करते हैं। ठीक है, आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि क्यों ये इस तरीके से फ्रॉड होता है। फ्रॉड नहीं है वैसे, बेसिकली अगर देखा जाए तो लीगल है, क्योंकि हमारे गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग ये सब होता है। तो इन्होंने ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में जो है वो अपना ट्रस्ट बनाया। ओके ठीक है, बना लिया, कोई बात नहीं। अब प्रॉब्लम इज that कि वहाँ पर पैसा कैसे पहुँचा। हमने दूसरी कंट्री में जाके अपना ट्रस्ट ओपन कर लिया तो वहाँ पे पैसा कैसे पहुँचा? आप ये सोच रहे होंगे अगर नॉर्मल BANK अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र करोगे तो वाइट मनी ही है, उसमें भी इनकम टैक्स की तो नज़र रहेगी और आपसे टैक्सेशन तो लिया ही जाएगा, है कि नहीं? ऐसा ये लोग क्यों करते हैं उसका रीज़न भी आप समझ लेते हैं। जैसे कि अब मैंने एक करोड़ रुपए साल भर का कमाया तो इसमें से 28 लाख रुपए जो है वो मुझे इनकम टैक्स देना पड़ेगा, या फिर मैं एक करोड़ रुपए से ज़्यादा कमाती हूँ तो मैं सुपर रिच ब्रैकेट में आ जाती हूँ जहाँ पे मुझे 40% के लगभग जो है वो टैक्स देना पड़ेगा। तो बहुत ज़्यादा टैक्सेशन लिमिट हमारे भारत के अंदर है, इसलिए ये लोग जो मिलेनियर्स होते हैं, अरबपति होते हैं, वो इस तरीके से काम किया करते हैं। तो Sachin tendulkar ने भी अपने सीए से एडवाइस लेके क्या किया, एक ट्रस्ट ओपन कर लिया, कहाँ पे? ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में। सो क्वेश्चन इज that कि उनके वहाँ पर उस आइलैंड में ट्रस्ट रन हो रहा है, वहाँ पे पैसा कैसे पहुँचा? सो फॉर एग्जाम्पल अभी Sachin tendulkar हैं, ये बहुत सारे ऐड करते हैं, है ना, पेप्सी का, ल्यूमिनस इन्वर्टर का, काफ़ी सारे ऐड जो हैं वो करते हैं। मान लेते हैं इन्होंने एडवर्टाइजमेंट कंपनी से बात कर ली है कि मैं इस ऐड को करूँगा और इसको अपन ऐसा देख लेते हैं कि मैंने चैरिटी की है, मैंने फ्री में किया है, लेकिन आप तो अंदर के व्यक्ति हो, आप एक काम करो, ये पैसा जो है वो मेरे अकाउंट में मत भेजो। तो क्या आपकी वाइफ के अकाउंट में भेज दें? नहीं नहीं, अगर मेरा इन्वेस्टिगेशन होगा तो मेरी वाइफ के अकाउंट का भी इन्वेस्टिगेशन होगा। आप थर्ड पर्सन, एक एनआरआई मैंने बिठाल के रखा है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में, आप उस व्यक्ति के अकाउंट में इस पैसे को भेज दो, तो मेरा ट्रस्ट भी चलता रहेगा, मेरा पैसा भी वहाँ पहुँच जाएगा, किसी की नज़र भी नहीं होगी। बात समझ में आ रहा है? दो व्यक्तियों की यहाँ पर ये बात हो गई है, Sachin tendulkar की और उस एडवर्टाइजमेंट कंपनी के बारे में। मान लेते हैं ऐसी कोई बात हो गई है, तो यहाँ पर बात ये हो गई है कि आप जो सबको दिखाते हैं कि हम चैरिटी में कर रहे हैं, हमने कोई पैसा वैसा नहीं लिया है, आप तो किसी एनआरआई के अकाउंट में वो पैसा डाल दो जो वो मेरा ट्रस्ट चला रहा है। अच्छा, अब एनआरआई क्यों? क्योंकि अगर मैं आपको बता दूं कि एनआरआई जो है इन सारी लिमिट से बाहर होते हैं। अगर कोई भारत का व्यक्ति जो है वो विदेश में इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसकी लिमिट जो है वो ढाई लाख,
डॉलर होती है। लेकिन अगर कोई एनआरआई व्यक्ति होता है तो वन मिलियन डॉलर तक जो है वो विदेशों में निवेश कर सकता है। इसलिए यहाँ पे एनआरआई के बारे में बात की जाती है, फॉरेनर के बारे में बात की जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ट्रस्ट में पहुँच, पैसा पहुँच जाता है और बड़े आसानी से ये सारी चीज़ें करती, काम चलती हैं। अगर हम यहाँ पे टैक्स हेवन की बात करें तो ये कुछ देश के आइलैंड्स है जो कि टैक्स हेवन कहलाते हैं, जहाँ पे केवल इन लोगों का है कि आओ हमारे देश में कंपनी बनाओ, केवल पाँच प्रतिशत हमको दो, बाकी आप क्या ही कर रहे हो हमको कोई लेना देना नहीं, सारा प्रॉफिट आपका है। इसलिए इन टैक्स हेवन कंपनीज में जाके भारतीय और दूसरे देशों के लोग जो हैं अपनी कंपनी, अपने ट्रस्ट, अपने असेट्स को यहाँ पर छुपाते हैं। जैसे कि पनामा बात कर लेते हैं, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड के बारे में बात कर लेते हैं, स्विट्जरलैंड है, साइप्रस है, सेशेल्स है, सिंगापुर है, हांगकॉन्ग है, ये सारी जो जगह है वो टैक्स हेवन कहलाती हैं। बात समझ में आई है? सो न्यूज़ यही थी कि अभी हाल ही में Panama Papers को लीक किया गया है, जिसमें से तीन सौ से ज़्यादा हिंदू लोगों के, मतलब इंडियन लोगों के नाम आए हैं और साठ ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत ही जाने माने व्यक्ति हैं, जिसमें किरण मजूमदार शाह का नाम भी शामिल आता है। ऐसा काम क्यों किया जाता है? जिससे इनकम टैक्स की पहुंच ना हो पा सके, हम टैक्स को बचा सके और कॉर्पोरेट टैक्स को बचा सके। इसलिए इस तरीके से रियल एस्टेट में, शेयर होल्डिंग्स में, सेफ गार्ड की तरह हम ऑफशोर इन्वेस्टमेंट करते हैं। हम शेल कंपनीज और ऑफशोर कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं। शेल कंपनी क्या होती है? जैसे कि शेल होता है, ऊपर से खोखला होता है, देखने में लगता है कि कुछ भी नहीं है, मतलब जो एम्प्टी है, there is nothing, this just like a readymade company, कि एक बस नाम मात्र की कंपनी है जहाँ पे हम पैसा छुपा रहे हैं, जो कोई काम धंधा नहीं कर रही है, ठीक है ना। तो इस तरीके की जो कंपनी होती है एक off off the shelf company होती है, जो कि एकदम रजिस्टर्ड कंपनी होती है, जिसको कभी भी ट्रेड के लिए यूज़ नहीं किया जा सकता, बस एक तरीके से सेल या खोखली होती है और दूसरे देशों में हम उसे बनाते हैं, हम उसे ऑफशोर या सेल कंपनी का नाम देते हैं। और भारत में जो इंडियन ट्रस्ट एक्ट एटीन एटी टू लगता है तो उसमें बोला गया है कि अगर आप अपना टैक्स बचाना चाहते हैं तो आप सोशल वर्किंग करें, आप एनजीओ ओपन करें, आप ट्रस्ट ओपन कर सकते हैं और दूसरे देशों में भी अपनी ट्रस्ट को ओपन कर सकते हैं। तो बिल्कुल वैसा ही हमने लीगली किया, दूसरे देशों में भी अपना ट्रस्ट को ओपन किया। Sachin tendulkar ने भी यही किया, लेकिन बस ट्रस्टी जो है वो किसी दूसरे व्यक्ति को बना दिया। अब इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का ये काम है कि ऐसी कोई जो इन्फॉर्मेशन लीक हो रही है, जो इमेजेस लीक हो रहे हैं, ईमेल लीक हो रहे हैं, व्हाट्सअप मैसेजेस लीक हो रहे हैं, बस हमको बस एक लीक इन्फॉर्मेशन ऐसी चाहिए है जो हमें ये बता सके कि Sachin tendulkar ने एडवर्टाइजमेंट, जो एडवर्टाइजमेंट करने वाला अथॉरिटी था उसको बोल के तीसरे व्यक्ति के अकाउंट में पैसा डाला है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति हमको मिल जाए जो बोले कि ये ट्रस्ट जो है वो Sachin tendulkar के पैसे से चलता है, तो उस तरीके से Sachin tendulkar इस पूरे दायरे में फंस जाएंगे। लेकिन इनके सीए का जो अभी सामने आया और उन्होंने कहा कि नहीं, हमने पूरा काम लीगल तरीके से किया है और आ, मतलब अब अपने आप को यहाँ पे बचाने की कोशिश की जा रही है। आगे ही समझ में आएगा कि क्या सही है क्या गलत है। हो सकता है Sachin tendulkar की कोई भी गलती ना हो, लेकिन मुद्दा तो ये है कि अभी इमरान खान के साथ क्या हुआ, क्या वहाँ की पॉलिटी में, वहाँ की पॉलिटिक्स में कोई उथल पुथल देखने को मिलेगी, वो तो आने वाले समय में पता चलेगा। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि आरबीआई की जो लिमिट है लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के अंतर्गत लगभग ढाई लाख जो यूएसडी है आप विदेशों में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एनआरआई हैं तो ये लिमिट वन यूएसडी मिलियन होती है। तो इसलिए भी ये सारा काम किया जाता है। और दूसरे देशों में भारत की तुलना में इनकम टैक्स कम होता है, भारत में तो थर्टी परसेंट तक जो है वो इनकम टैक्स पे करना पड़ता है। तो अब बात ये आती है कि हम किस तरीके से अपने लॉ को और भी अच्छा बना सकते हैं, किस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग या ब्लैक मनी को बचा सकते हैं, क्योंकि ऐसे में तो ये होगा कोई व्यक्ति है उसने बहुत ज़्यादा BANK से पैसा ले लिया और उसके नाम पे कोई असेट नहीं है तो कभी BANK उसकी प्रॉपर्टी को सीज भी नहीं कर सकता। जैसे कि अभी अनिल अंबानी का नाम आया और उन्होंने कहा कि मैं दिवालिया हूँ, जबकि अठारह कंपनी उनकी रन हो रही हैं, है ना। तो इस तरीके से भी एक्टिविटी होती है। तो इन सारी चीज़ों को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, तो यही पूरी इन्फॉर्मेशन कि किसने कहाँ पर पैसा छुपाया है, किसके साथ किसकी क्या लिंक है, यही पूरी इन्फॉर्मेशन इस Pandora Paper leak में हुई है, जिसमें काफ़ी सारे इंडियंस का नाम आया है, इसलिए चर्चा का विषय बना हुआ है। आई होप आपको समझ में आया होगा। So thank you so much. हम कल फिर मिलेंगे अपने ऐसे ही कुछ न्यूज़ के साथ। तब तक अपना ध्यान।